खबर देहरादून से, जहां 22 वर्षीय युवती पर चाकू से हमला कर दिया गया। मद्रासी कॉलोनी में घर में घुसकर हमला किया गया। गंभीर हालत में युवती जो है अस्पताल में भर्ती है। आरोपी की तलाश में पुलिस जो है वो जुटी हुई है। कोतवाली थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। तो महिला की हालत जो है वो गंभीर बताई जा रही है। गंभीर अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराया गया। आरोपी की तलाश में लगातार पुलिस जुटी हुई है, लगातार छापेमारी कर रही है। कोतवाली थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। तो 22 वर्षीय युवती पर चाकू से हमला कर दिया गया और हमले के पीछे की वजह क्या है अभी तक इस पूरी हमले की जानकारी नहीं मिल पाई है। हालांकि मद्रासी कॉलोनी में ये पूरा वारदात जो है वो घटा है और इसको लेकर पुलिस भी जगह जगह छापेमारी कर रही है। आरोपी की तलाश में लगातार पुलिस जुटी हुई है। आरोपी की तलाश में पुलिस जगह जगह पर छापेमारी कर रही है और उम्मीद है कि जल्द से जल्द आरोपी की गिरफ्तारी जो है वो हो जाए और आरोपी की गिरफ्तारी के बाद पूछताछ के बाद ही पता चल पाएगा कि आखिर क्यों उस आरोपी ने 22 वर्षीय युवती के साथ इस तरीके की घिनौनी हरकत की। और ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता सौरभ भाटी हमारे साथ फोन लाइन पे बने हुए हैं। सौरभ, अभी युवती की स्थिति कैसी बनी हुई है और पुलिस की तरफ से कोई बयान सामने आया?
देखिए, युवती के ऊपर जो है सुबह ही जो है हमला किया गया था, जिसके बाद जो है पुलिस ने आरोपी को भी पकड़ लिया है। हालांकि युवती की हालत अभी जो है खतरे से बाहर है। लगातार जो पुलिस पूछताछ भी कर रही थी और पता चल रहा है कि आखिरकार जो प्रेम प्रसंग का मामला था उसके चलते युवक के द्वारा युवती पर यह हमला किया गया, घर में घुसकर जो है ये हमला किया गया। तो लिहाजा पुलिस जो है अब और कठोर कार्रवाई करने की तैयारी कर रही है।
तो सौरभ, आप बड़ी अपडेट बता रहे हैं कि अभी आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है, पुलिस के गिरफ्त में। आरोपी कौन है, आरोपी क्या कुछ रिश्ते बताए जा रहे हैं और आरोपी को लेकर पुलिस के तरफ से कोई बयान?
देखिए, क्योंकि प्रेम प्रसंग से जुड़ा मामला था तो पुलिस जो है हर बिंदु पर जो है बातचीत कर रही है, आरोपी से भी पूछताछ चल रही है और पुलिस जो कुछ देर बाद इस पूरे मामले का खुलासा करने जा रही है कि आखिरकार क्यों जो है इस तरीके की घटनाएं राजधानी देहरादून में घटित हो रही है और क्यों जो है ये सारी चीजें सामने आई। जी।
चलिए सौरभ, बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी अपडेट हम तक पहुंचाने के लिए।